हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका एक नए वीडियो में। तो दोस्तों आज इस वीडियो में हम जानेंगे कि हम अपने solar panel से डायरेक्ट क्या-क्या चीज़ चला सकते हैं। देखिए दोस्तों, solar panel से रिलेटेड हमने और भी बहुत सारा वीडियो बनाया हुआ है, तो उसी पे ये कमेंट आया था कि सर Direct Solar Panel से हम क्या-क्या चीज़ चला सकते हैं। तो दोस्तों इस बारे में हम आज डिटेल में बताने वाले हैं कि हम अपने Direct Solar Panel से क्या-क्या चीज़ चला सकते हैं। तो उससे पहले हमें ये जानना जरूरी है दोस्तों। देखिए सबसे पहले हम आपको ये बता दें कि हमारा solar जो है वो दो तरह का होता है, एक होता है एसी मॉड्यूल solar और दूसरा होता है डीसी मॉड्यूल solar. तो दोनों का काम बिल्कुल अलग होता है। तो दोस्तों एसी मॉड्यूल solar जो होता है वो हमारा इलेक्ट्रिसिटी जो होता है, जैसे हमारे घर में लाइट आता है उसी के साथ इसका भी कनेक्शन होता है। सपोज दोस्तों हमने 100 वाट का दोस्तों एसी मॉड्यूल solar परचेस किया हुआ है और दोस्तों जब भी वो हमारे घर में दोस्तों solar भी रहेगा और इलेक्ट्रिसिटी भी रहेगा, दोनों एक साथ में ही रहेगा। अगर दोस्तों हम अपने कोई 100 वाट का डिवाइस चलाते हैं, सपोज दोस्तों हम 100 वाट का एक टीवी चलाते हैं, तो सिर्फ और सिर्फ दोस्तों हमारा बिजली एकदम नहीं लगेगा, बिजली हम-, हमारा एकदम जीरो लगेगा। बल्कि दोस्तों क्योंकि दोस्तों वो 100 वाट जो है वो हमारा solar प्रोवाइड कर रहा है हमें ऑलरेडी, दोनों का कनेक्शन एक ही में होता है दोस्तों। वही दोस्तों जैसे ही दोस्तों हम 100 वाट से ज़्यादा लोड देते हैं, जैसे दोस्तों हम अपने टीवी के साथ डीटीएच को भी कनेक्ट करते हैं 50 वाट का, तो टोटल हो गया दोस्तों 150 वाट। तो उसमें क्या होगा दोस्तों, 50 वाट हमारा इलेक्ट्रिसिटी से लेगा और 100 वाट जो है वो हमारा solar से लेगा। तो इस तरह के होते हैं दोस्तों एसी मॉड्यूल solar. हालांकि दोस्तों एसी मॉड्यूल solar हमें तब लगवाना चाहिए जब हमारे एरिया में 24 घंटा में से 24 घंटा ही करंट रहता हो। अगर दोस्तों हमारे एरिया में 10 घंटा 15 घंटा लाइट रहता है तो उसमें दोस्तों एसी solar ना ही लगवाना चाहिए मेरे ख्याल से। अब दोस्तों हम बात कर लेते हैं डीसी मॉड्यूल solar के बारे में। देखिए दोस्तों डीसी मॉड्यूल solar क्या होता है, वो सिर्फ और सिर्फ हमारे बैटरी को चार्ज करने के काम में ही आता है। डीसी मॉड्यूल solar में दोस्तों दो तरह के वायर लगे हुए होते हैं, एक निगेटिव और एक पॉजिटिव होता है, दोनों डीसी वायर होता है और वो दोस्तों आगे डायरेक्ट हमारे बैटरी से कनेक्ट हो जाते हैं और वो हमारी बैटरी को चार्ज करता है। अब इसके लिए दोस्तों हम क्या करते हैं कि हम, हम अपनी बैटरी को चार्ज करते हैं और इन्वर्टर के थ्रू हम अपने पूरे घर में इलेक्ट्रि-, इलेक्ट्रिसिटी जो है वो सप्लाई करते हैं। यही तरीका मैं यूज़ करता हूं दोस्तों। हमने ऑलरेडी एक वीडियो भी बना रखा है कि हम डीसी मॉड्यूल solar से हम बिजली कैसे बचाएं। सेम तरीका मैं यूज़ करता हूं दोस्तों, अपने अपने डीसी मॉड्यूल solar को अपने बैटरी को चार्ज करते हैं और दोस्तों मेन सप्लाई जो है हम इलेक्ट्रिसिटी का काट देते हैं और पूरा इन्वर्टर से जो है हम अपने घर में सप्लाई दिए हुए हैं। तो इस तरह से दोस्तों हम इलेक्ट्रिस-, इलेक्ट्रिसिटी जो है वो हम बचा लेते हैं अपने डीसी मॉड्यूल solar से ही। अब दोस्तों हम बात कर लेते हैं कि डीसी मॉड्यूल solar से हम डायरेक्ट क्या-क्या चीज़ चला सकते हैं। देखिए दोस्तों चलाने के लिए तो हम कुछ भी चला सकते हैं, लेकिन उसका कंडीशन है दोस्तों। अगर आप कंडीशन को नहीं ध्यान से सुनते हो तो आपका जो भी डिवाइस अगर आप अपने solar से चलाते हो वो डिवाइस ख़राब भी हो सकता है। तो आप यहाँ से वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा और इस वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किए हैं तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें और हमारे यूट्यूब चैनल पर नए होंगे तो चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब करें। तो चलिए दोस्तों आपको बताते हैं कि डीसी मॉड्यूल solar से हम डायरेक्ट क्या-क्या चीज़ चला सकते हैं। सपोज दोस्तों हमारे पास 100 वाट का डीसी मॉड्यूल solar है, तो उसमें हम क्या कर सकते हैं दोस्तों, हम मैक्सिमम 100 वाट तक ही कनेक्ट कर सकते हैं। इसमें दोस्तों हमें क्या करना होगा, 100 वाट का अगर हमारे पास कोई डीसी फैन है, या फिर दोस्तों 100 वाट का कोई टीवी है जो कि डीसी में ही होना चाहिए, उसको हम डायरेक्ट कनेक्ट कर सकते हैं अपने solar panel से। मतलब कि दोस्तों हमारा solar जो है वो 100 वाट का है तो 100 वाट का कोई डिवाइस ही हम चाहें तो उसके उसके साथ चला सकते हैं। ऐसा नहीं होना चाहिए दोस्तों कि हमारा 100 वाट का solar है और 50 वाट का हम कोई डिवाइस जो है अपने solar के साथ कनेक्ट कर रहे हैं। तो इस केस में क्या होगा दोस्तों, हमारा वो डिवाइस ख़राब भी हो सकता है, क्योंकि ऑलरेडी हमारा solar जो है वो हमें 100 वाट प्रोवाइड कर रहा है, 100 वाट प्रोवाइड कर रहा है और हम उसके साथ कनेक्ट किए हुए हैं 50 वाट। तो दोस्तों हमारा डिवाइस का कैपेसिटी 50 वाट ही है और उसको और वो डायरेक्टली हमें सप्लाई कर रहा है दोस्तों 100 वाट। तो इस केस में दोस्तों क्या होगा कि हमारा जो है वो डिवाइस ख़राब हो सकता है। तो इस चीज़ को आपको ध्यान देना है दोस्तों। अगर दोस्तों आप 50-50 वाट का दो डिवाइस एक साथ में अगर आप अपने 100 वाट solar solar के साथ कनेक्ट करते हो तो दोस्तों आप बिल्कुल आसानी से चला पाओगे। तो ये ध्यान में रखिएगा दोस्तों, जितना वाट का solar है उतना ही वाट का आपको डिवाइस कनेक्ट करना है। ठीक है दोस्तों, अब चलिए हम आपको बता देते हैं कि कैसे हम अपने solar panel से डायरेक्ट हम कुछ भी कनेक्ट कर सकते हैं और कुछ भी चला सकते हैं। तो मेरे पास है दोस्तों दो solar, एक है दोस्तों 105 वाट का लुमिनस और दूसरा है दोस्तों 20 वाट का टाटा बीपी solar. तो दोस्तों छोटे solar से आपको एग्जाम्पल के तौर पर दिखाने वाला हूं। तो दोस्तों फिर से बोल रहे हैं, इस वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो लाइक जरूर कर दें और चैनल पर नए होंगे तो चैनल को भी जरूर Subscribe करें। तो चलिए दोस्तों हम ले चलते हैं अपने solar panel के पास और आपको बताते हैं कि कैसे हमें कनेक्ट करना है।
तो दोस्तों हम आ चुके हैं अपने solar panel के पास और अपने फ़ैन के पास। तो यहाँ पर आप सबसे पहले देख पा रहे हो कि हमने अपने solar को जो है आधा ढक रखा हुआ है, क्योंकि दोस्तों हमारा solar panel जो है वो है 105 वाट का और हमारा जो फ़ैन है ये मात्र 30 वाट का है। इसीलिए दोस्तों हमने इसको ढक रखा हुआ है ताकि दोस्तों हमारे फ़ैन को पूरा वोल्टेज ना मिल पाए हमारे solar panel का। अगर दोस्तों पूरा वोल्टेज मिल जाता है इस solar panel का इस फ़ैन को, तो हमारा फ़ैन ख़राब भी हो सकता है। तो ऐसा गलती आप बिल्कुल भी मत कीजिएगा। तो मैंने आपको पहले ही बताया था दोस्तों कि अगर आपका solar panel का वाट ज़्यादा है तो आप कम वाट का कोई डिवाइस मत कनेक्ट कीजिएगा। इसीलिए दोस्तों मेरे पास कोई और डायरेक्ट डीसी फ़ैन नहीं था, तो इसीलिए दोस्तों मैंने सिंगल फ़ैन को कनेक्ट किया तो था, लेकिन दोस्तों हमने अपने solar panel को आधा ढक रखा हुआ है। अब दोस्तों आपको बताते हैं कि हमने कनेक्ट कैसे किया हुआ है। यहाँ पर आप देख सकते हो दोस्तों दो ब्लैक कलर की आपको वायर दिख रही होंगी। इन दोनों वायर को दोस्तों हमने डायरेक्ट अपने फ़ैन से कनेक्ट किया हुआ है। यहाँ पर आप देख पा रहे हो दोस्तों ये दोनों वायर आई हुई हैं और ये ग्रीन और येलो कलर वाली वायर में कनेक्ट हो चुकी हैं, जो कि ग्रीन और येलो कलर की जो वायर है ये डायरेक्ट हमारे फ़ैन से कनेक्टेड है। तो सिंपल तरीके से दोस्तों पॉजिटिव वाला पॉजिटिव में और नेगेटिव वाला नेगेटिव में हमें डायरेक्ट कनेक्ट कर देना है। इसके लिए दोस्तों कोई सा भी और किसी भी आइटम की ज़रूरत नहीं पड़ेगी आपको, किसी भी डिवाइस की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। बस दोस्तों पॉजिटिव वाला पॉजिटिव में और नेगेटिव वाला नेगेटिव। तो दोस्तों I hope कि ये वीडियो आपको ज़रूर अच्छा लगा होगा। अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो लाइक ज़रूर कर दें और हाँ दोस्तों अगर आपके मन में कोई सवाल है तो आप कमेंट करना बिल्कुल भी मत भूलें। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।